Hello friends, welcome to electricalhub. आज का क्वेश्चन हमारा जो कि Numerical Analysis से है, देखिए किस तरह है। Evaluate integral 0 to 6 dx upon 1 plus x square by using first trapezoidal rule, second Simpson's 1/3 rule and third Simpson's 3/8 rule and fourth Weddle's rule and compare the result with its actual value. ठीक है, तो ऐसा हमारे पास क्वेश्चन है जिसमें हमें इस इंटीग्रल की वैल्यू निकालनी है चार मेथड से। देखिए ये सारे मेथड्स हैं और उसको कंपेयर करना है एक्चुअल रिजल्ट से। ठीक है, तो चलिए सॉल्यूशन पे आते हैं। तो सॉल्यूशन में सबसे पहले हमें क्या करना है, divide the range 0 to 6। यहाँ पे देखिए रेंज है 0 to 6 into 6 equal parts of width h is, h is equal to 1। देखिए यहाँ पे कोई भी हमें विड्थ नहीं दिया था क्वेश्चन में, इसलिए हमने 1 एज्यूम किया है। अगर क्वेश्चन में विड्थ दिया हो h is equal to 1 2 या फिर पार्ट्स दिए हों कि कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है रेंज को, तो उसके लिए हम क्वेश्चन के हिसाब से जैसा दिया हो ऐसा करेंगे। ठीक है, लेकिन यहाँ पे हमें कुछ नहीं दिया है, इसलिए 6 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं width h is equal to 1 के लिए। ठीक है, and compute value of function. Function क्या है, देखिए ये dx के साथ जो है 1 अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है, is equal to y is equal to 1 plus x square. तो देखिए 0 से 6 को 6 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। ठीक है, पर का विड्थ होना चाहिए 1। ठीक है, तो 0 से देखेंगे तो 0 से 1 तक देखिए विड्थ 1 हुआ, फिर 1 से 2 तक फिर 1 हुआ, तो ऐसा करते हुए हमें 7 वैल्यू मिलेगी 0 से लेकर के 6 तक। ठीक है, अब इन वैल्यूज को हमें 1 2 3 4 5 6 को और 0 भी है, ठीक है, इसको हमें फंक्शन में पुट करना है और y की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। ठीक है, तो जब 0 पुट करेंगे तो मिलेगा 1 इस फंक्शन में, देखिए, फिर 1 पुट करेंगे तो 0.50। इस तरह हमें सबकी वैल्यूज को निकाल लेना है। फर्स्ट मेथड क्या बोला है, Trapezoidal Rule. ठीक है, Trapezoidal Rule से हमें रिजल्ट निकालना है सबसे पहले। ठीक है, तो Trapezoidal Rule क्या होता है देख लीजिए, 0 टू 6 पहले इस फंक्शन को लिख लेंगे, इसकी वैल्यू निकालनी है हमें 1 प्लस एक्स स्क्वायर। ठीक है, यहाँ ध्यान से देखेंगे, इस फॉर्मूले को आपको याद रखना है। देखिए पहले लिखेंगे एच बाई टू, ठीक है, इस विड्थ का आधा, ठीक है, ब्रैकेट लगाएंगे। ये देखिए ये सारी वैल्यूज को हम नेमिंग कर लेते हैं। ये होगा y zero, y one, y two, y three, y four, y five and y six. ठीक है, वाई सिक्स तक की वैल्यू होगी। देखिए अब ब्रैकेट लगाने के बाद यहाँ फॉर्मूले में आ जाइए। सबसे पहले लिखना है हमें पहले वाली वैल्यू और लास्ट वाली वैल्यू। ठीक है, y zero plus y six दोनों का एडिशन। ठीक है, ब्रैकेट क्लोज। प्लीज देखिए यहाँ लिखेंगे 2, Trapezoidal Rule है। ठीक है, और बाकी जो वैल्यूज बची है वाई ज़ीरो और वाई सिक्स को छोड़ करके उसको हम ऐड कर लेंगे। Y one plus y two plus y three plus y four plus y five. ठीक है, Trapezoidal Rule में ये आपको फॉर्मूला याद रखना है। ठीक है, याद रखेंगे। देखिए एच बाई टू करना है, पहला टर्म प्लस लास्ट टर्म, फिर बाकी जो टर्म बचेंगे उसको दो से मल्टीप्लाई करके ऐड कर लेना है। ठीक है, देखिए सबकी वैल्यूज यहाँ पे हमारे पास नोन है, इन सबको पुट कर लेंगे आप तो हमें आंसर मिलेगा, आप वेरीफाई कर लेंगे one point four one zero eight. Simply आपको सबकी वैल्यूज को पुट करना है। ठीक है, ये क्या हुआ, Trapezoidal Rule हुआ। अब देखिए सेकंड क्या है, Simpson rule, Simpson's one third rule. दूसरा लिखेंगे Simpson's 1/3 rule. इससे कैसे निकालेंगे, देखिए जीरो टू सिक्स लिखेंगे, डी एक्स जो हमारे पास गिवन फंक्शन है उसको लिख लिया हमने। ठीक है, इक्वल टू, देखिए इसका फॉर्मूला क्या होगा, वन थर्ड है इसलिए एच बाई थ्री करेंगे। ठीक है, इसको याद रखना है। फिर ब्रैकेट लगाएंगे, फिर से वही, अ, first term plus last term का addition y zero plus y six कर लेंगे, फिर प्लस करेंगे, फिर करेंगे फोर, याद रखेंगे फोर लिखेंगे, और जो वाई जीरो और वाई सिक्स को छोड़ के और टर्म है जैसे कि वाई वन, वाई थ्री और वाई फाइव, इसको ऐड कर लेंगे, y one plus y three plus y five. ठीक है, ब्रैकेट क्लोज। अब क्या करेंगे, प्लस टू करेंगे और इवन टर्म जो बचे मतलब कि वाई टू और वाई फोर बचे उसको ऐड कर लेंगे, y two plus y four. ठीक है, इसमें भी आप वैल्यूज पुट करेंगे, कैलकुलेटर से इसको सॉल्व कर लेंगे तो आपको आंसर मिलकर आएगा one point three double six two. ठीक है, ये क्या हुआ, Trapezoidal Rule हुआ, ये Simpson 1/3 rule हुआ। अब आगे बढ़ते हैं, थर्ड निकालना है Simpson's 3/8 rule से। ठीक है, तो 3/8 रूल क्या होता है देखेंगे यहाँ पे, integral zero to six d x upon one plus x square. ठीक है, देखिए इसके पहले हमने एच बाई थ्री किया था वन बाई थ्री रूल में, तो यहाँ पर करेंगे थ्री एच बाई एट। ठीक है, थ्री बाई एट रूल है इसलिए। अब देखिए फिर से ब्रैकेट लगाएंगे, फिर से वही first term plus last term, फिर करेंगे प्लस थ्री। यहाँ पे याद रखेंगे, देखिए जो थ्री का मल्टीप्लीकेशन जो होगा इस y की वैल्यूज में जितने भी थ्री के मल्टीपल हैं उनको छोड़कर यहाँ ऐड कर लेना है, ठीक है। तो देखिए y one, वाई वन आएगा, प्लस आएगा, वाई टू आएगा, वाई थ्री नहीं आएगा क्योंकि वह थ्री का मल्टीपल, मल्टीपल है, plus y four plus y five, y six भी नहीं आएगा क्योंकि वाई सिक्स को हमने यहाँ लिख लिया है, ठीक है, y zero plus y six को, फिर ब्रैकेट क्लोज प्लस टू। अब जो बचा थ्री का मल्टीपल, देखिए वाई सिक्स तो हमने यहाँ पे लिख लिया है, तो क्या बचा हमारे पास, वाई थ्री ही बचा, तो टू वाई थ्री, ठीक है। एक बार और बता देता हूँ, Simpson three by eight rule में three by eight into H रहेगा, ठीक है। फिर ब्रैकेट लगाएंगे, first term plus last term plus three, three करेंगे, और जो थ्री का मल्टीपल नहीं है उसको लिखेंगे, किसको छोड़ करके, y zero and y six को। यहाँ पे याद रखेंगे जितने भी रूल्स हैं उसमें एक वैल्यूज को एक ही बार लिखना है, ठीक है। तो वाई थ्री को छोड़ करके हमने y one, y two, y four, y five को लिख, लिख लिया, यहाँ पे ऐड कर लिया, प्लस टू करेंगे, और जो थ्री का मल्टीपल है वाई थ्री, देखिए वाई थ्री है ना, थ्री का मल्टीपल, इसलिए वाई थ्री लिख लिया। वाई सिक्स को क्यों नहीं लिखा, क्योंकि यहाँ पे हमने वाई सिक्स ऑलरेडी लिख लिया है, ठीक है। इससे जब आप वैल्यू निकालेंगे तो वैल्यू निकल कर आएगा one point three five seven one, ठीक है। अब आते हैं लास्ट मेथड में, जो कि हमारा है Weddle's rule. Weddle's rule, Weddle's rule क्या होता है, देखिए इसको थोड़ा सा आपको याद रखना पड़ेगा। इसमें रहेगा थ्री एच बाई टेन, ठीक है, ब्रैकेट लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पे ध्यान रखेंगे, पहले लिखेंगे फर्स्ट टर्म प्लस उसके बाद जो टर्म आएगा उसमें फाइव का multiply, five y one plus, फिर से जो इसके बाद जो टर्म आएगा उसको एज इट इज लिख लेंगे, प्लस अब इसके बाद जो आएगा उस पर सिक्स का मल्टीप्लीकेशन, सिक्स वाई थ्री, ठीक है, इतना हुआ। फिर अगला जो रहेगा वो क्या होगा, सिंपली लिख लेंगे, फिर उसके बाद प्लस, फिर अगला जो है उसमें फाइव का मल्टीप्लाई, मतलब फाइव सिक्स फाइव सिक्स ऐसा चलाना है, ठीक है, plus five y five plus y six. अगर मान लीजिए इसके बाद और टर्म होता है तो क्या होता, प्लस सिक्स वाई सिक्स हो जाता, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है। इससे जब आप वैल्यू निकालेंगे तो ये निकल कर आएगा one point three seven three five, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन में क्या दिया था, compare the result with its actual value. देखिए सबकी वैल्यूज सारे मेथड्स में वैल्यूज अलग अलग आई है, तो अब हमें एक्चुअल रिजल्ट निकालना है। तो देखिए उसके लिए क्या करेंगे, जो इंटीग्रेशन है उसकी वैल्यू निकालेंगे, zero to six one upon one plus x square d x, ठीक है।
इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, टेन इनवर्स एक्स होगा। अगर आपको नहीं पता होगा तो बता दूं, one by one plus x square का जब हम इंटीग्रेशन करेंगे तो टेन इनवर्स एक्स मिलेगा और लिमिट पुट करते हैं सिक्स टू जीरो। अब इस लिमिट को वैल्यूज को यहाँ पुट करते हैं, पहले छह पुट सिक्स को पुट करेंगे एक्स के प्लेस पे, फिर माइनस करेंगे जीरो को पुट करेंगे। ठीक है, तो हमें क्या मिलेगा, tan inverse six minus tan inverse zero. ठीक है, दोनों के वैल्यूज को आप कैलकुलेटर से निकाल लेंगे, one point four zero five six ये निकल कर आएगा आंसर। ठीक है, टेन इनवर्स जीरो जीरो होगा, टेन इनवर्स सिक्स होता है one point four zero five six. तो ये हमारा इंटीग्रेशन का वैल्यू मिल गया। ठीक है, one point four zero five six जो कि हमारा एक्चुअल वैल्यू है। ठीक है, तो यहाँ पर देखेंगे कि जो Weddle's Rule से हमारा जो आंसर आया है one point three seven three five, वो नियरेस्ट है one point four zero five six के। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे जल्द ही अगले वीडियो में। Thanks For Watching.